Hello everyone, good morning and this is Doctor Vipan Goyal. So आज के लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारे 23 अगस्त के Current Affairs. सो देखेंगे आज हमारे लेक्चर में कौन से Current Affairs हैं, कौन से क्वेश्चन आएंगे। सो आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं, आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर जुड़ सकते हैं, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter and Gmail ID के साथ। मैं काफ़ी एक्टिव रहता हूं इंस्टाग्राम के ऊपर और इस लेक्चर की पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर मिल जाती है Dr Vipan Goyal के नाम से। और प्लस आप मेरे दो पेड कोर्सेज आप परचेज़ कर सकते हैं, एक है जीएस कोर्स, एक है जनरल अवेयरनेस का टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स। अभी जो रिसेंटली आपका नोटिफिकेशन आई है सीईटी यानी कि कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट, उसके लिए भी आपको ये दोनों कोर्सेज हेल्प करेंगे। मैंने बहुत ही comprehensive कोर्स बनाया है GS course by Doctor Vipan Goyal, और इसमें आप कूपन कोड यूज़ करेंगे वी आई पी फाइव हंड्रेड और आपको डिस्काउंट मिलेगा। इकतीस तारीख तक आप ये परचेज़ कर सकते हैं। तो आप परचेज़ कैसे करेंगे, Study IQ ऐप आपको डाउनलोड करनी है। जैसे Study IQ ऐप डाउनलोड करेंगे, बेस्ट सेलिंग कोर्स में जाएंगे, व्यू ऑल का बटन दबाना और यहाँ पे आपको जो है तीसरे चौथे नंबर के ऊपर दिखेगा जीएस कोर्स और आपको लास्ट में नजर आएगा आपको that is ten thousand MCQ course. This is important, ठीक है। तो अगेन आप इस कोर्सेज को परचेज करके अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ा सकते हैं। तो देखिए जी, आज हमारे Current Affairs में पहले हम डिस्कस करेंगे क्या कहता है संतोष कुमार गंगवार, जो हमारे जो है लेबर और एम्प्लॉयमेंट के मिनिस्टर हैं, इन्होंने लेबर ब्यूरो का ऑफिशियल लोगो जो है लॉन्च किया। तो ये है official logo, this is important, clear. और इस लोगो के अंदर जो है बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे इन्होंने तीन पॉइंट लिखे हैं, accuracy, validity and reliability. Accuracy, validity and reliability मतलब सटीकता, वैधता और विश्वसनीयता। तो ये जो है इन्होंने जो है इनका एक लोगो है, लोगो के ऊपर ये चीज़ें लिखी गई हैं और इसमें काफ़ी चीज़ें हैं, जैसे आपका ब्लू व्हील दिख रहा है आपको ये वाला, ठीक है, जो बीच में सेंटर गोला है, ब्लू व्हील दिख रहा है। ब्लू व्हील का मतलब क्या है, blue collar worker. Blue collar worker का मतलब जो नॉर्मल जो हमारे लोग वर्कर होते हैं, वर्कर क्लास होती है, उसके लिए बात करता है। और बीच में आपको दिखेगा ये ग्राफ, ये जो है अप डाउन ऊपर नीचे ऐसे दिख रहा है आपको, ठीक है। तो मतलब इसमें ग्राफ क्या है, ऐसे ऊपर नीचे दिख रहा है आपको कि मतलब ये कंडीशन कभी भी ऊपर कभी भी नीचे जा सकती है। और प्लस यहाँ पे आपको ट्राई कलर दिख रहा होगा बीच में सेंटर में ट्राई कलर, ये ट्राई कलर है। तो ट्राई कलर क्या बताता है, हमारे नेशनल फ्लैग के लिए बात करता है। अब बात करते हैं हम लेबर ब्यूरो की। तो लेबर ब्यूरो जो है ये बना कब था, एक अक्टूबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स के अंदर इंडिया के अंदर। This is important. लेकिन हमारे पूरे हम बात करते हैं पूरी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की, आईएलओ इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, जिसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं, जिनीवा स्विट्जरलैंड के अंदर हैं। और आईएलओ जो है आपका, आईएलओ जो है बना कब था, उन्नीस सौ उन्नीस के अंदर बना था। और लेबर डे कब होता है, फर्स्ट मई को होता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो ये है संतोष गंगवार ने ये लॉन्च किया है। नेक्स्ट देखिए जी, वर्ल्ड बैंक ने इंडिया की जीडीपी को प्रेडिक्ट किया है कितना, तीन पॉइंट दो परसेंट से भी कम नीचे प्रेडिक्ट किया है फाइनेंशियल ईयर इक्कीस के लिए। दो हज़ार इक्कीस के फाइनेंशियल ईयर के लिए जो है तीन पॉइंट दो से भी कम प्रेडिक्ट करी है किसने, वर्ल्ड बैंक ने, विश्व बैंक ने। अब वर्ल्ड बैंक की अगर हम बात करते हैं तो वर्ल्ड बैंक के हेडक्वार्टर जो हैं वो कहाँ पे हैं, वॉशिंगटन डीसी के अंदर हैं।
वॉशिंगटन डीसी के अंदर, और इसके अंदर जो है 189 मेंबर हैं और plus David Malpass, David Malpass जो हैं आपके इसके प्रेसिडेंट हैं डेविड मेलपास, और 1944 में ये ऑर्गेनाइजेशन का फाउंडेशन रखा गया था। तो इसमें आपको पता लग गया होगा 3.2। नेक्स्ट है, दो टर्शरी प्रोसेसिंग सेंटर जो है ट्राई फूड प्रोजेक्ट के लिए लॉन्च किए गए हैं, एक महाराष्ट्र के अंदर और एक छत्तीसगढ़ के अंदर। महाराष्ट्र में एक जगह है रायगढ़ और छत्तीसगढ़ में एक जगह है जगदालपुर। सो यहाँ पे जो है जगदलपुर, इसमें जो है आपका टर्शरी सेंटर जो है ट्राई फूड प्रोजेक्ट जो है यहाँ पे लॉन्च किया गया है। इस प्रोजेक्ट के अंदर जो है ट्राइफेड मिनिस्ट्री यानी कि ministry of tribal affairs Arjun Munda ji, Arjun Munda ji ने ये काम किया है, जिसके अंदर जो है हम ट्राइबल लोगों की जो है इनकम को बढ़ाएंगे, उनको बेटर यूटिलाइजेशन करवाएंगे ताकि जो है हमारा जो फॉरेस्ट प्रोड्यूस है वो होता रहे और जो है ये जो आपके जो ये ट्राइबल लोग जो होते हैं फॉरेस्ट को गैदर करते हैं, वो कलेक्ट करते रहें और वो ऑब्वियसली बात है इनकी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन करनी है, इनकम बढ़ानी है, तो इसी के लिए ये जो है प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है tri food project. This is very very important. किसने किया है? अर्जुन मुंडा जो हमारे ट्राइबल अफेयर मिनिस्टर हैं। सुपर इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो ये आपको ध्यान रखना है। दो सेंटर कहाँ पे? छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र। छत्तीसगढ़ में जगदलपुर और महाराष्ट्र में Raigarh. Very very important. Next देखिए जी, ग्रीन डिपॉजिट प्रोग्राम जो है लॉन्च किया है एचएसबी बैंक ने। ये किसके लिए है? कॉर्पोरेट क्लाइंट्स के लिए है। कॉर्पोरेट क्लाइंट्स जो बिजनेस क्लास होती है उसके लिए। इसके अंदर क्या है कि जो बैंक जो है उनका डिपॉजिट यूज़ कहाँ पे करेगा? आपका ग्रीन ग्रीन कवर के लिए, यानी कि ग्रीन इनिशिएटिव के लिए यूज़ करेगा, आपके इन्वायरमेंट फ्रेंडली चीज़ों के लिए जो है ये यूज़ करेगा। This is very very important. Clear. हम एचएसबीसी की बात करते हैं। एचएसबीसी के जो हेडक्वार्टर हैं that is in the London, London UK के अंदर हैं और इनके सीईओ का नाम है Noel Quinn. Noel Quinn is the CEO of the HSBC. Super important, ये ध्यान रखना। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश ने, उत्तर प्रदेश के अंदर पानी की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, कहाँ पे? बुंदेलखंड एरिया के अंदर, जिसके लिए इन्होंने कॉपरेशन मतलब एक एग्रीमेंट साइन किया है। किसके साथ? इसराइल के साथ एग्रीमेंट साइन किया है। This is very very important. Clear. Israel के साथ आपका एग्रीमेंट साइन किया है ताकि जो है वहाँ पे जो है वाटर शॉर्टेज जो आ रही है गर्मियों के अंदर वो ना आ पाए। अब हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश की। इनके योगी आदित्यनाथ जो हैं इनके सीएम हैं और Lucknow is the capital, Anandiben Patel is the जो है गवर्नर हैं। इसराइल की जो कैपिटल है that is जेरूसलेम, ये भी आपको पता होना चाहिए। क्लियर, ये आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट है जी हमारा union minister for tribal affair Arjun Munda ji ने ई इनॉग्रेट मतलब इलेक्ट्रॉनिकली इनॉग्रेट किया है ट्राइब इंडिया शोरूम। कहाँ पे किया है? मुंबई के अंदर किया है। और ये जो मूव है ये प्राइम प्रधानमंत्री के message be vocal for local, मतलब क्या है कि आप बताइए, ज़्यादा से ज़्यादा बताइए, जो ट्राइबल पीपल हैं उनके बारे में बताइए कि क्या क्या चीज़ें कहाँ कहाँ से मिलती हैं। अगर आप बताएंगे तभी तो है उनका घर चल पाएगा। तो ये ट्राइबल अफेयर मिनिस्टर ने किया है। तो ट्राइबल अफेयर मिनिस्टर कौन है हमारे? अर्जुन मुंडा जी। अर्जुन मुंडा जी। अभी मैंने आपको ट्राई फूड प्रोजेक्ट भी बता दिया और यहाँ पे ट्राइब्स इंडिया शोरूम भी बता दिया मुंबई के अंदर।
नेक्स्ट है doctor Keith Rowley. Doctor Keith Rowley जो हैं प्राइम मिनिस्टर बने हैं किसके? It's called Trinidad and Tobago. Trinidad and Tobago के दूसरी बार लगातार बने हैं और पाँच साल के लिए इनको नियुक्त किया जाता है। अब बात है डॉक्टर केथ रॉले जो हैं ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? People's National Party, People's National Party से बिलोंग करते हैं, People's National Movement Party, People National Movement Party से बिलोंग करते हैं। अब बात यहाँ पे ये आती है त्रिनिदाद और टोबैगो की जो कैपिटल है वो क्या है? That is Port of Spain, Port of Spain. और इनकी जो करेंसी है that is Trinidad and Tobago dollar. This is very important, clear. Next है छतरपुर पुलिस मध्य प्रदेश ने एक कैंपेन लॉन्च करी है, एक संकल्प बुजुर्गों के नाम, एक संकल्प बुजुर्गों के नाम। इसका मतलब क्या है कि हमें कमिटमेंट करनी है एल्डर्स के लिए, बूढ़ों के लिए, इस कोरोना वायरस के चक्कर में चलते हुए, जिसमें कि जो है आपके हेल्पलेस हैं, जो एल्डरली लोग हैं वो घर पे सेफ रहें और ग्लोबल पेंडेमिक से वो बच सकें। और इस कैंपेन का जो मोटो है वो मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश की जो पुलिस का मोटो है वो सेम है, that is देश भक्ति जनसेवा, देश देश भक्ति एंड जनसेवा। This is important, clear, Janseva very very important. और बात करते हैं हम यहाँ पे मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश की आपको पता है कैपिटल क्या है, भोपाल है। शिवराज सिंह चौहान जो हैं इनके सीएम हैं और आनंदीबेन पटेल जो हैं इनको एडिशनल टाइटल मिला हुआ है मध्य प्रदेश का। और यहाँ पे मध्य प्रदेश में बांधवगढ़ नेशनल पार्क है, फॉसिल नेशनल पार्क है, कान्हा नेशनल पार्क है, माधव नेशनल पार्क है, पन्ना नेशनल पार्क है, पेंच नेशनल पार्क है, सतपुड़ा नेशनल पार्क है। बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे नेशनल पार्क देखने को आपको मिलते हैं। नेक्स्ट है जी, जो प्राइम मिनिस्टर इक्वेटोरियल गिनी के बने हैं, कौन बने हैं? It's Francisco Francisco Assu जो हैं बने हैं, किसके? इक्वेटोरियल गिनी के बने हैं। और ये इनका तीसरा टर्म है एज ए प्राइम मिनिस्टर। और पहले पॉइंट पहले जो है first appointed as a prime minister of Equatorial Guinea कब हुए थे? 2016 में। 2016 में ये पहली बार प्रधानमंत्री बने थे, अब ये तीसरी बार बने हैं Francisco Assu, very very important. अब बात यहाँ पे देखिए जी, हाँ ठीक है, तो ये याद याद रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, यूएई ने जो अनाउंस किया है that is Barakah, it's called Barakah nuclear power plant, वो जो है इनका यूएई का पहला नेशनल ग्रिड प्लांट होगा जो अरब वर्ल्ड के अंदर भी पहला होगा। Very very important. Arka power project, sorry Barakah, Barakah power project जो है न्यूक्लियर पावर प्लांट है, कहाँ पे लगा है? यूएई के अंदर लगा है। यूएई की कैपिटल क्या है? अबू धाबी है। और इनकी करेंसी क्या है? That is UAE dirham, United Arab Emirates dirham is the currency. और इनके प्रेसिडेंट का नाम क्या है? बहुत बार मैंने रिपीट कर दिया, खलीफा बिन जायद अली नहायन, खलीफा बिन जायद अली निहान, ठीक है, this is important, Zayed Ali Nahyan, this is important, clear, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, अभी एक क्रिकेटर थे गोपाला स्वामी कस्तूरी रंगन, इनका देहांत हो गया है हार्ट अटैक से, 89 साल के ये एज, एज के थे, 89 साल के थे। और ये फर्स्ट क्लास जो क्रिकेट खेली है इन्होंने मैसूर से खेली है।
ईरान ने अनाउंस किया है अपनी surface to surface ballistic missile, जिसका नाम उन्होंने अपने जो शहीद कासिम सुलेमानी के नाम पे रखा है, शहीद कासिम सुलेमानी के नाम पे रखा है। सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ईरान ने इंट्रोड्यूस करी है। तो ईरान की जो कैपिटल है डैट इज़ तेहरान, ईरान की कैपिटल है तेहरान, और ईरानियन रियाल जो है इनकी करेंसी है। प्रेसिडेंट का नाम क्या है? Hassan Rouhani, Hassan Rouhani. Next है, इंडिया का रैंक जो है डिजिटल क्वालिटी ऑफ इंडेक्स के अंदर फिफ्टी सेवन्थ आया है, और स्कैंडिनेवियन जो कंट्रीज़ हैं जैसे डेनमार्क, स्वीडन, ये टॉप पे हैं, यानी कि सबसे नंबर वन कौन सी है? डेनमार्क। इंडिया का रैंक फिफ्टी सेवन। और ये जो है आपकी रिपोर्ट किसने दी थी? Online privacy solution provider Surfshark ने दी थी, सर्फ शर्क ने ये प्रोवाइड करी थी। This is important, clear. और डिजिटल क्वालिटी ऑफ इंडेक्स का मतलब क्या है कि आप डिजिटली कितने एक्टिव हैं और कितना आप चीज़ों को सही एनालाइज करके यूज़ करते हैं। तो इंडिया का रैंक है फिफ्टी सेवन और इंडिया पूरे वर्ल्ड में Denmark is the first number. चलिए जी आगे अब क्वेश्चन देखते हैं। अभी क्वेश्चन देखते हैं, रिलायंस ने अभी एक ऑनलाइन फार्मेसी को छह सौ बीस करोड़ के अंदर जो है एक्वायर किया है, किसके अंदर इसमें स्टेक्स डाले हैं? नेटमेड्स के अंदर उन्होंने स्टेक्स डाले हैं। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा, Netmeds is the correct one. Next question देखिए जी, Luis Rodolfo Abi it's Luis Rodolfo Abinader has sworn as a president of which country? President जो हैं वो किस कंट्री के बने हैं? तो ये बने हैं डोमेनिक इट्स डोमिनिकन गणराज्य के, रिपब्लिक के, डोमिनिकन रिपब्लिक के बने हैं। और इनकी जो जो आपकी कैपिटल है that is called Santo Domingo, Santo Domingo is the capital. और करेंसी क्या है? Peso. This is important again. Fifth world conference हुई थी स्पीकर ऑफ पार्लियामेंट की, ये जो है वर्चुअली हुई थी। Inter parliamentary union and parliament of which country? Inter parliamentary union और किस कंट्री के बीच में देखने को मिली थी? और ये स्पीकर्स की ये मीटिंग थी, ऑर्गेनाइज करी गई थी वर्चुअली, और ये थी ऑस्ट्रिया के साथ। Austria is the correct answer, Australia नहीं है, Austria is the correct answer. Austria की जो कैपिटल है डेट इज़ वियना, और वियना के अंदर जो हेडक्वार्टर हैं that is international atomic energy agency के भी हेडक्वार्टर हैं, और इनकी जो करेंसी है that is euro, euro is the currency, very very important. Sadbhavna Diwas जो है, जिसे हम हार्मनी डे कहते हैं, ये आ, इंडिया के अंदर कौन से डेट को सेलिब्रेट किया जाता था सद्भावना दिवस? तो ये सेलिब्रेट किया जाता था, किया जाता है बीस अगस्त को। और इस दिन जो होता है, इस दिन जो है आ, आपके फॉर्मर जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनका जन्म दिवस होता है, यह याद रखना है। उन्नीस अगस्त की बात करता हूं तो उन्नीस फोटोग्राफी डे होता है हमारा, वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे देखने को आपको मिलता है। और बात करते हैं बीस अगस्त की, बीस अगस्त की तो बीस अगस्त जो है आपका सद्भावना दिवस भी होता है, और एक और दिन होता है इंडियन अक्षय ऊर्जा दिवस, इंडियन अक्षय ऊर्जा दिवस, ध्यान रखना ऊर्जा दिवस, ये भी दिन होता है, ठीक है। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा।
कौन सी पुलिस ने एमओयू साइन किया है All India Institute of Ayurveda के साथ, ताकि जो आयुर्वेदा है आपके जो पुलिस की फैमिलीज़ हैं उनके घर तक पहुंचे। किस पुलिस ने एमओयू साइन किया है जो आयुर्वेदा के साथ, All India Institute of Ayurveda के साथ, तो वो किया है दिल्ली पुलिस ने। उनकी फैमिलीज तक जो है आयुर्वेदिक दवाइयाँ पहुँच जानी चाहिए। सी ऑप्शन क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा। अब हम बात करते हैं आयुष मिनिस्टर की। आयुष मिनिस्टर कौन है हमारे? श्रीपद नायक, श्रीपद नायक। और हमारे जो हेल्थ मिनिस्टर हैं वो कौन है? Doctor Harshvardhan. This is important. Delhi की बात करते हैं तो दिल्ली के जो आपके सीएम हैं दैट इज़ अरविंद केजरीवाल हैं और गवर्नर कौन है? अनिल बैजल हैं। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा। Very very important. Computer scientist Russell Kirsch की जो है अभी देहांत हो गया है। ये किस चीज़ के इन्वेंटर थे, किस चीज़ के आविष्कारक थे? ये पिक्सल के आविष्कारक थे। Answer is A option, very very important. Indian Akshay Urja Diwas, ये अभी हमने आपको बताया था जब हमने हाँ जो आपका याद किया था कि जो हमारा दिन होता है राजीव गांधी जी की बर्थ एनिवर्सरी के ऊपर, डैट इज़ आपका हारमोनी डे और सद्भावना दिवस, उसी दिन होता है, दैट इज़ 20 August is the correct answer. 20 August is the correct answer, very very important. 20 August is the correct answer. Next चलते हैं जी आगे। अगला क्वेश्चन देखिए, यूनियन कैबिनेट ने जो है अप्रूवल किया है लीजिंग के लिए, कि approval for leasing for which A I और ये जो एयरपोर्ट है किस एयरपोर्ट के साथ ट्रिपल पी मोड में जो आपका एम एस अदानी एंटरप्राइजेज लिमिटेड जो है 50 साल तक रखेगा। तो ये अप्रूवल किसको दिया है, लीज के ऊपर किसको दिया है? जयपुर, गुवाहाटी, तिरुवनंतपुरम, सारे ही सारे जो हैं अदानी एंटरप्राइजेज के पास हैं। उपरोक्त चारों के चारों, दिस इज़ इंपॉर्टेंट. और आई सी ए ओ आपको पता है, इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन, जिसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मॉन्ट्रियल कनाडा के अंदर है, मॉन्ट्रियल कनाडा के। आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ हमारे सिविल सिविल एविएशन के जो मिनिस्टर हैं उनका नाम बताइए। सिविल एविएशन मिनिस्टर जो हैं उनका कमेंट सेक्शन में नाम बताइए। कौन सी कंट्री ने रैपिड सलाइवा टेस्ट जो है बात करी है ताकि हम कोविड नाइन्टीन को जो है सलाइवा डायरेक्ट के नाम से भी हम जान सकते हैं, सलाइवा टेस्ट को सलाइवा डायरेक्ट के नाम से भी जान सकते हैं। तो ये जो आ, मतलब बात करी है ये यूएस ने करी है, तो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। और यूएस के जो प्रेसिडेंट हैं that is Donald Trump. Woolly flying squirrel जो है ये अभी एक्सटिंक्ट हो मतलब सोचने लगे थे और दोबारा से किस नेशनल पार्क में आपको देखने को आपको मिली है? ये देखने को मिली है गंगोत्री नेशनल पार्क के अंदर। Gangotri national park is the correct answer. और यहाँ पे जैसे गिर नेशनल पार्क लिखा हुआ है, गिर गिर एशियाटिक लाइन्स के लिए बड़ा फेमस है और ये कहाँ पे है? That is in the Gujarat. और मानस नेशनल पार्क कहाँ पे? असम के अंदर है, ये भी फेमस है। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, गंगोत्री नेशनल पार्क।
Union Ministry of Environment Forest and Climate Change Prakash Javadekar ने बोला है कितना परसेंट जो है हम कैंपा फंड्स यूज़ कर सकते हैं प्लांटेशन ड्राइव और एफॉरेस्टेशन के लिए। तो हम कितना फंड यूज़ कर सकते हैं? हम 80% जो है फंड यूज़ कर सकते हैं। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। रिफॉरेस्टेशन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, एफॉरेस्टेशन करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। This is very very important. India along with Japan and which country will launch a trilateral supply chain resilience initiative. जाने के जापान, इंडिया और कौन सी कंट्री जो है ये इनिशिएटिव ले रही है, तो ये ले रही है Australia. Australia is the correct answer, very important, ताकि हमने चाइना को जो है साइड बाय कर देना है, ये बात होती है। और ऑस्ट्रेलिया की अगर हम बात करते हैं तो ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल है कैनबरा एंड इनके जो करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर है और आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्लियर। तो ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। बाकी आप इसकी पीडीएफ आपको Dr Vipan Goyal के टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर मिल जाएगी। बाकी आप मुझे किसी भी सोशल मीडिया के ऊपर जुड़ सकते हैं। प्लस मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, एक आता है जीएस कोर्स जो हमारा थियरी कोर्स है और दूसरा है हमारा जनरल अवेयरनेस का टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स जिसमें हम एमसीक्यू डिस्कस करते हैं। इकतीस तारीख तक जो है ये कोर्सेज आप परचेज़ कर सकते हैं। और आपको परचेज़ कैसे करना है, Study IQ ऐप आप डाउनलोड करेंगे। जैसे आपने Study IQ ऐप डाउनलोड करी, बेस्ट सेलिंग कोर्स में जाएंगे, व्यू ऑल दबाएंगे, तीसरे चौथे नंबर के ऊपर आपको जीएस कोर्स दिखेगा और आपको जो है लास्ट में जाके आपको दिखेगा टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स। तो this is very very important. Again अगर आप गवर्नमेंट exam की तैयारी कर रहे हैं, सीईटी की तैयारी कर रहे हैं, कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं, तो आप कोर्स लीजिए और अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ाइए। So thank you so much guys, all the very best, good luck, take care.